केंद्रीय मंत्रिमंडल के विस्तार के बाद मंत्रिमंडल में शामिल नए मंत्रियों के विभागों की घोषणा की गई। देश में राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत अब तक 36 करोड़ 48 लाख से अधिक कोरोना के टीके लगाए गए। प्रदेश में पाँच वर्ष तक के बच्चों का वजन मापने और किशोरी बालिकाओं का हीमोग्लोबिन टेस्ट कराने प्रदेश व्यापी वजन त्योहार की शुरुआत। और बस्तर संभाग के सभी जिलों में पात्र लोगों को व्यक्तिगत और सामुदायिक वन अधिकार मान्यता पत्र वितरण के लिए विशेष अभियान चलाया जाएगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ मनीष अहलुवालिया और अब समाचार विस्तार से। मोदी सरकार के मंत्रिपरिषद में तिरालीस मंत्रियों को शपथ दिलवाई गई है, जिसमें ज्यादातर नए चेहरे शामिल हैं। इनमें पंद्रह कैबिनेट और अट्ठाईस राज्य मंत्री हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दूसरे कार्यकाल में मंत्रिपरिषद का ये पहला विस्तार है। भाजपा नेताओं में नारायण राणे, ज्योतिरादित्य सिंधिया, सर्बानंद सोनोवाल, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, अश्विनी वैष्णव और भूपेंद्र यादव तथा जनता दल यूनाइटेड के आरसीपी सिंह और लोक जनशक्ति पार्टी के पशुपति कुमार पारस को कैबिनेट मंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई है। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी, मनसुख मंडाविया, किरेन रिजिजू, राजकुमार सिंह, जी किशन रेड्डी, पुरुषोत्तम रूपाला और अनुराग ठाकुर का दर्जा बढ़ाकर उन्हें कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रपति भवन में आयोजित समारोह में मंत्रियों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। भाजपा के पंकज चौधरी, एसपी सिंह बघेल, राजीव चंद्रशेखर, शोभा करांदलजे, भानु प्रताप सिंह वर्मा, दर्शना विक्रम जरदोश, मीनाक्षी लेखी और अन्नपूर्णा देवी को राज्य मंत्री की शपथ दिलाई गई है। वहीं A Narayan Swamy, Kaushal Kishore, Ajay Bhatt, B L Verma, Ajay Kumar Chauhan, Devu Singh और अपना दल की अनुप्रिया पटेल ने भी राज्य मंत्री के रूप में शपथ ली। भाजपा नेता कपिल पाटिल, सुभाष सरकार, भारती पवार, विश्वेश्वर तुडू, शांतनु ठाकुर, जॉन बारला, एल मुरुगन और निशीथ प्रमाणिक तथा अन्य को भी राज्य मंत्री की शपथ दिलाई गई। नए मंत्रिपरिषद के विभागों की घोषणा भी कर दी गई है। गृह मंत्री अमित शाह को सहकारिता मंत्रालय का भी प्रभार दिया गया है।
धर्मेंद्र प्रधान नए शिक्षा मंत्री होंगे। उन्हें कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय का भी प्रभार दिया गया है। ज्योतिरादित्य सिंधिया को नागरिक उड्डयन मंत्री बनाया गया है। किरेन रिजिजू कानून मंत्री होंगे। हरदीप सिंह पुरी पेट्रोलियम मंत्री बनाए गए हैं। अनुराग ठाकुर नए सूचना और प्रसारण मंत्री होंगे। उन्हें युवा कार्य और खेल मंत्रालय भी दिया गया है। मनसुख मंडाविया को नया स्वास्थ्य मंत्री बनाया गया है। उनके पास रसायन और उर्वरक मंत्रालय भी रहेगा। सर्बानंद सोनोवाल नए पोत परिवहन और जहाज रानी मंत्री होंगे। अश्विनी वैष्णव को रेलवे, संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय का कार्यभार सौंपा गया है। भूपेंद्र यादव श्रम मंत्री होंगे। रामचंद्र प्रसाद सिंह इस्पात मंत्री बनाए गए हैं। पशुपति कुमार पारस खाद्य प्रसंस्करण और उद्योग मंत्री होंगे। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार को सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री बनाया गया है। नारायण राणे सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्री होंगे। डॉक्टर एल मुरुगन सूचना और प्रसारण राज्य मंत्री बनाए गए हैं। इसी तरह अन्य राज्य मंत्रियों को भी मंत्रालय का आवंटन किया गया है। अनुराग ठाकुर ने आज सूचना और प्रसारण मंत्री का प्रभार संभाल लिया। इस अवसर पर श्री ठाकुर ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले सात वर्षों में महत्वपूर्ण काम किए हैं। श्री ठाकुर ने कहा कि सूचना और प्रसारण मंत्री के रूप में अपनी जिम्मेदारियों को बेहतर ढंग से निभाने के साथ ही देशवासियों की अपेक्षाओं पर भी वे खरा उतरेंगे।
मोदी जी ने देश को आगे ले जाने का बहुत शानदार काम किया है पिछले सात वर्षों में। सूचना प्रसारण मंत्रालय के माध्यम से हम कैसे और जन जन तक पहुँच पाएँ और क्या क्या काम जो पीछे मुझसे पूर्व बहुत बड़े लोगों ने यहाँ पर किए हैं, उनको मैं भी आगे बढ़ा पाऊँ। वहीं दूसरी ओर जो जिम्मेदारी माननीय प्रधानमंत्री जी ने मुझमें, मुझे दी है, मैं उस पर खरा उतरने का हर संभव प्रयास करूँगा। जो विश्वास व्यक्त किया है उस पर खरा उतरने का प्रयास करूँगा और आशा करता हूँ कि आप सबके सहयोग से इस जिम्मेदारी का निर्वहन ठीक ढंग से कर पाऊँ।
उल्लेखनीय है कि श्री ठाकुर को सूचना और प्रसारण मंत्रालय के साथ ही युवा कार्य और खेल मंत्रालय का भी जिम्मा सौंपा गया है। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत अब तक 36 करोड़ 48 लाख से अधिक कोरोना के टीके लगाए गए हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि देश में कोरोना संक्रमण से स्वस्थ होने की दर सत्तानवे दशमलव एक आठ प्रतिशत हो गई है। देश में अब तक दो करोड़ अट्ठानवे लाख से अधिक रोगी स्वस्थ हो चुके हैं। साप्ताहिक पॉजिटिविटी दर दो दशमलव तीन सात प्रतिशत रह गई है। सक्रिय मामलों की दैनिक दर लगातार सत्रहवें दिन तीन प्रतिशत से कम होकर दो दशमलव चार दो प्रतिशत रह गई है।
इधर छत्तीसगढ़ में पॉजिटिविटी दर शून्य दशमलव नौ प्रतिशत है। कल प्रदेश भर में 330 कोरोना के नए मरीज पाए गए। इन्हें मिलाकर प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या नौ लाख छियानवे हजार से अधिक हो गई है। वर्तमान में लगभग 5000 कोरोना संक्रमित मरीजों का इलाज विभिन्न अस्पतालों और होम आइसोलेशन में चल रहा है। वहीं प्रदेश में कोरोना से बचाव के लिए टीकाकरण अभियान भी लगातार जारी है। अब तक एक करोड़ तीन हजार टीके लगाए गए हैं। प्रदेश के पचासी लाख दस हजार से अधिक लोगों को इसका पहला टीका और सत्रह लाख पैंसठ हजार लोगों को दोनों टीके लगाए जा चुके हैं। प्रदेश के आंगनवाड़ी केंद्रों में प्रदेशव्यापी वजन त्योहार शुरू हो गया है। ये त्योहार 16 जुलाई तक मनाया जाएगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कल महिला और बाल विकास विभाग द्वारा मनाए जा रहे इस वजन त्योहार की शुरुआत की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि बच्चे यदि यदि मजबूत होंगे और ताकतवर बनेंगे तथा बेटियों में खून की कमी दूर होगी तो निश्चित रूप से छत्तीसगढ़ मजबूत बनेगा। मुख्यमंत्री ने पांच वर्ष तक के सभी बच्चों का अनिवार्य रूप से वजन कराकर उनके सुपोषण स्तर का मूल्यांकन कराने और किशोरी बालिकाओं का हीमोग्लोबिन टेस्ट कराने की अपील की। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने बीरगांव में कार्यरत आंगनवाड़ी कार्यकर्ता नीलू परगनिया और कुपोषण से स्वस्थ हुए बच्चे की माता संगीता साहू से भी चर्चा कर सुपोषण योजना के बारे में जानकारी ली। बीरगांव के कार्यक्रम में मौजूद विधायक सत्यनारायण शर्मा ने बताया कि राज्य सरकार द्वारा बच्चों और बालिकाओं में कुपोषण खत्म करने के लिए सुपोषण अभियान चलाया जा रहा है।
कुपोषण खत्म करने का सबसे बड़ा अभियान हमारे प्रदेश में चला है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने सुपोषण योजना का प्रारंभ किया, उसके तहत लाभ हो रहा है बच्चों को और बच्चे स्वस्थ हों, किशोरी बालिकाओं का हीमोग्लोबिन चेक हो, बच्चों की ऊंचाई देखी जाए, औसत ऊंचाई देख करके, वजन देख करके बच्चों को और सुपोषित करने का अभियान तेजी से प्रदेश में चल रहा है।
रायपुर के जिला कार्यक्रम अधिकारी अशोक कुमार पांडे ने बताया कि वजन त्योहार के दौरान बच्चों का वजन लिया जाएगा, वहीं किशोर बालिकाओं का हीमोग्लोबिन टेस्ट किया जाएगा।
पूरे राज्य में आज वजन त्यौहार सात जुलाई से प्रारंभ हुआ है। वजन त्यौहार में विशेष तौर से हम लोग इस जिले में एक लाख इकसठ हजार बच्चों का वजन करेंगे और इसी वजन त्यौहार में हम बच्चों की दुर्बलता और बौनापन दोनों की भी जांच हम लोग करेंगे। इसके अतिरिक्त किशोरी बालिकाओं के हीमोग्लोबिन जांच भी की जाएगी।
और रायपुर जिले में वजन त्योहार के आयोजन के लिए एक हजार आठ सौ बयासी आंगनवाड़ी केंद्रों को क्लस्टर में बांटा गया है। बस्तर संभाग के सभी जिलों में पात्र लोगों को व्यक्तिगत और सामुदायिक वन अधिकार मान्यता पत्र वितरण के लिए विशेष अभियान चलाया जाएगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आदिम जाति विकास विभाग की समीक्षा बैठक में विभागीय अधिकारियों को इस संबंध में आवश्यक निर्देश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि बस्तर अंचल के दंतेवाड़ा, सुकमा, बीजापुर और नारायणपुर जिले में पात्र लोगों को वन अधिकार मान्यता पत्र दिए जाने के लिए जिला प्रशासन के सहयोग से विशेष शिविर का आयोजन किया जाए। मुख्यमंत्री ने कहा कि वनांचल के लोगों को सामाजिक और आर्थिक रूप से स्थायित्व देने के लिए भूमि के उपभोग का अधिकार दिया जाना जरूरी है। मुख्यमंत्री ने वन भूमि पट्टा वितरण की शुरुआत जिला मुख्यालय से लगे हुए गांवों से करने की करते हुए कहा कि ताकि उन्हें खेती किसानी के लिए आवश्यक मदद और शासन की योजनाओं से भी लाभान्वित किया जा सके। आयुक्त शम्मी आबिदी ने बताया कि वन अधिकार अधिनियम संबंधित ऑनलाइन मॉनिटरिंग सिस्टम विकसित किया जा रहा है। पायलट प्रोजेक्ट के रूप में शुरुआत कोरबा और धमतरी जिले से की गई है। समीक्षा बैठक में मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि देवगुड़ी आदिवासियों की आस्था के केंद्र हैं। देवगुड़ियों को संरक्षित करने के साथ ही देवगुड़ी स्थल को बेहतर ढंग से विकसित किया जाना चाहिए। इसके लिए राशि की कमी नहीं होगी। बैठक में मुख्यमंत्री ने प्रयास आवासीय विद्यालयों सहित अन्य विशेष शैक्षणिक संस्थानों में अध्ययन अध्यापन की स्थिति की समीक्षा भी की। उन्होंने प्रयास आवासीय विद्यालय से उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों से सतत संपर्क और कैरियर काउंसलिंग का सिस्टम विकसित करने के निर्देश भी अधिकारियों को दिए हैं। कृषि मंत्री रविंद्र चौबे ने कहा है कि प्रदेश के गौठानों में निर्मित वर्मी कंपोस्ट और सुपर कंपोस्ट का विक्रय अब आउटलेट्स में भी किया जाएगा। इसकी तेजी से बढ़ती मांग को देखते हुए जिला मुख्यालय में इसके आउटलेट्स प्रारंभ करने या संजीवनी जैसे आउटलेट्स में इसे उपलब्ध कराने के निर्देश दिए गए हैं। कृषि मंत्री ने दुर्ग जिले में कृषि और जल संसाधन विभाग के संभाग स्तरीय वरिष्ठ अधिकारियों की समीक्षा बैठक के दौरान ये बात कही। श्री चौबे ने कहा कि प्रदेश की 11,000 ग्राम पंचायतों में गौठान बनाए जाएँगे। 10,000 पंचायतों में गौठान बनाने की स्वीकृति दी जा चुकी है। साढ़े पांच हजार से अधिक गौठानों में गौ पालकों से गोबर की खरीदी की जा रही है। गौठानों में निर्मित वर्मी कंपोस्ट और सुपर कंपोस्ट का उपयोग किसानों द्वारा किया जा रहा है।
ग्राम पंचायतों में हम गौठान बनाने जा रहे हैं। दस हजार ग्राम पंचायतों के गौठान स्वीकृत हैं। पाँच हजार छः सौ गौठानों में हम गोबर का कलेक्शन करते हैं और वर्मी कंपोस्ट बनाते हैं। लगभग सौ करोड़ रुपया गोपालकों को हम गोबर की खरीदी में दे चुके हैं और छत्तीसगढ़ के किसानों के लिए जो वर्मी कंपोस्ट बनाया जा रहा है, हम लोग लगभग आठ लाख क्विंटल वर्मी कंपोस्ट किसानों को पहुंचा चुके हैं और हमारे वर्मी टांकों में अभी 12 लाख क्विंटल वर्मी कंपोस्ट और बन करके तैयार है। लगातार हम लोगों के प्रयास है कि किसान इस खाद का भी उपयोग करे और खेती में जो डीएपी और यूरिया की कमी है उसकी प्रतिपूर्ति करे और मैं ऐसा समझता हूँ इससे उनको सीधा लाभ मिलेगा।
कृषि मंत्री ने अधिकारियों को यह भी निर्देशित किया है कि किसानों को खाद बीज की व्यवस्था और आर्थिक रूप से उपयोगी फसल लेने के लिए भी तैयार किया जाए। अधिकारी ये भी सुनिश्चित करें कि किसानों को गुणवत्तायुक्त सामग्री उचित मूल्य पर मिले। दूरदर्शन केंद्र रायपुर से प्रसारित होने वाले प्रादेशिक समाचार को आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। हमारे YouTube channel Chhattisgarh DD news पर प्रादेशिक समाचार उपलब्ध रहते हैं। यूट्यूब चैनल का लिंक और क्यूआर कोड आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अपने एंड्रॉयड फोन से क्यूआर कोड स्कैन करके आप Chhattisgarh DD news लिंक पर जा सकते हैं। इसके अलावा Chhattisgarh DD news Facebook और Twitter पर भी उपलब्ध है। और बुलेटिन के अंत में अब मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय मंत्रिमंडल के विस्तार के बाद मंत्रिमंडल में शामिल नए मंत्रियों के विभागों की घोषणा की गई। देश में राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत अब तक 36 करोड़ 48 लाख से अधिक कोरोना के टीके लगाए गए। प्रदेश में पाँच वर्ष तक के बच्चों का वजन मापने और किशोरी बालिकाओं का हीमोग्लोबिन टेस्ट कराने प्रदेशव्यापी वजन त्योहार की शुरुआत। और बस्तर संभाग के सभी जिलों में पात्र लोगों को व्यक्तिगत और सामुदायिक वन अधिकार मान्यता पत्र वितरण के लिए विशेष अभियान चलाया जाएगा। और अब एक जरूरी संदेश, कोरोना से बचाव के लिए मास्क, सैनिटाइजर के साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का भी आप पालन करें। याद रखिएगा, कोरोना को हराना है, मास्क जरूर लगाना है। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।